Hello friend, welcome to my channel J D science classes. J D science classes में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम CTET previous year paper solve कर रहे हैं, जिसमें हम पर्यावरण अध्ययन पढ़ रहे हैं, जिसमें आज हम 2014 जो फरवरी में हुआ था उसका हम आज पेपर सॉल्व करेंगे। देखेंगे कि इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आए हुए हैं और आप देखते हैं कि क्वेश्चन जो हम कराते जा रहे हैं उसमें आपके क्वेश्चन रिपीट होते रहे हैं। तो आप इन्हीं क्वेश्चनों को करके जाइए, इसमें से आपके क्वेश्चन हूबहू मिल जाएंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन कैसे आया हुआ था। तो देखिए, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से सत्य कथन चुनिए। कह रहे कि हाथी गदले पानी में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है। तो गदले मतलब दलदल स्थान में, तो कहने का मतलब कि पहला जो है आपका ऑप्शन सही है, कूट दिया है इसमें। अगला दूसरा देखिए, कह रहे हैं कि अधिकांश हाथी दिन में लगभग 10 घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। तो ये गलत है, ये, ये गलत है। तो ये लगभग दो से, दो से तीन ही घंटे आराम करते हैं। तो दूसरा नंबर गलत हो गया। तो अगला देखिए, कहने कि 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग 200 किलोग्राम होता है। तो ये तीसरा सही है। अगला देखिए, फोर नंबर देखिए, फोर नंबर कह रहा है कि अधिकांश बड़े हाथी एक दिन में लगभग 100 किलोग्राम पत्ते झाड़ियां खा लेते हैं। तो ये भी आपका सही है। तो इसमें आपका जो है सेकंड कर छोड़कर और आपके सब सही हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर 3 सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए 62 कह रहा है कि मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथन। तो मधुबनी चित्रकला के बारे में हमको बताना है कि इसमें कौन सा कथन सही है। पहला कह रहा है ए नंबर, इन चित्रों को बनाने में नील, नदी, फूल, पेड़ों के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये आपका पहला सही है। सेकंड बी नंबर कह रहा है कि इन क्षेत्रों में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पंछी, मछलियां आदि दिखाई दिखाए जाते हैं, तो ये भी आपका सही है। करें कि सी नंबर का यह लोक चित्रकला बहुत पुरानी है और इसका नाम मधुबन मधुबनी नामक स्थान के नाम पर पड़ा है। हाँ, ये बिहार के मधुबनी नामक स्थान पर, तो ये भी सही है। डी नंबर कहना है कि मधुबनी राजस्थान का अति प्रसिद्ध जिला है, गलत है, तो मधुबनी ये बिहार का है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी जो है गलत है। तो देखिए ए बी सी जिसमें होगा वही सही हो जाएगा, तो A B C option number four में सही है, तो ऑप्शन नंबर बासठ का फोर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो मधुबनी वो जो है बेसिकली बिहार का है। तिरसठ देखिए, कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है, यह पक्षी हो सकता है, तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा कौवा, तिरसठ का तीसरा नंबर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न संख्या देखिए सिक्सटी फोर, पोचमपल्ली एक गांव है, यह गांव एक विशेष प्रकार के कपड़े की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है और इसे भी पोचमपल्ली ही, ही कहते हैं। यह गांव निम्नलिखित में से किस का भाग है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश का है। अब जो है ये तेलंगाना का हो गया। जो पिछले आया था इक्कीस या अठारह में तो उसमें पूछा था, तो उसमें तेलंगाना ऑप्शन में दिए, तो अब ये तेलंगाना में जब दो अक्टूबर 2014 का जब विभाजन हो गया तो इसमें अब ये तेल तेलंगाना में चला गया, लेकिन इसमें आंसर आप तो अभी आंध्र प्रदेश ही लगाएंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो वहाँ पे आप तेलंगाना लगाइएगा। अब आए तो रेगिस्तान ओक के बारे में सही कथन चुनिए। तो कहना यह पेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, तो ये आपका पहला सही है। कह रहे एक विशेष प्रकार का पेड़ है जिसकी जड़ें टहनियाँ से लटकती हैं, तो ये आपका बी नंबर गलत हो जाएगा। इस पेड़ की जड़ें जमीन से उस गहराई तक जाती हैं जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाएं, तो सी आपका सही है। इस पेड़ के तने में पानी जमा होता है रहता है और स्थानीय लोग पतले पाइप का उपयोग करके इस पानी को पीते हैं, तो ये भी आपका सही है। तो सिक्सटी फाइव का ऑप्शन नंबर दूसरा चला जाएगा, ए सी और डी सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न संख्या देखिए सिक्सटी सिक्स, अबू धाबी के विषय में सही कथन। देखिए अबू धाबी के विषय में आपको कथन सही पूछा है, कह रहे यह रेगिस्तानी इलाके में है, तो ये आपका सही है। अबू धाबी में पानी पेट्रोल से महँगा है, सही है कि वहाँ पेट्रोल पेट्रोल ज़्यादा पाया जाता है और पानी कम मात्रा में पाया जाता है, तो ये बी वाला भी सही हो गया। यहाँ की स्थानीय भाषा अरबी है, तो ये भी सही है, ये भी सही है, थी ए भी सही हो गया। अब तीसरा कहना है कि अबू धाबी की मुद्रा क्या है, कह रहे हैं कि दिनार है, तो ये गलत है, तो दिनार नहीं, इसकी मुद्रा जो है दिरहम है, दिरहम। तो अभी अबू अबू धाबी की जो मुद्रा है वो दिरहम है। तो देखिए ए बी सी जिसमें होगा वही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, चौथा नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न, अगला क्वेश्चन कह रहे हैं कुछ जानवर रात में जागते हैं, ये जानवर हर चीज को जिन रंगों में देखते हैं वे कौन से हैं। तो इसमें देखिए आपका ऑप्शन नंबर सड़सठ का तीसरा हो जाए काला और सफेद हो जाएगा। प्रश्न संख्या देखिए सिक्सटी थ्री कह रहा है कि चित्र में एक से एक में चौबीस घंटे की घड़ी दिखाई गई है तथा चित्र दो में चित्र तीन में दो जानवरों यक्स और वाई के सोने के समय छायांकित भाग से दिख, दिखाए गए हैं। तो यक्स और तथा वाई सोने के समय के बारे में सही कथन बताइए। तो यक्स वाई कब सोते हैं, ये देखिए, देखिए ये कुल मिला के आपकी बारह खानों में बटा हुआ है, जो एक, एक खाने वो दो के क्या है इक्वल है। तो इसमें देखिए दो हैं तो दो गुणे दो तो ये हो जाएगा चार, तो यक्स जो है चार घंटे घंटे हो जाएगा। और देखिए कुल मिला के गिनेंगे तो नौ है, तो नौ, नौ गुणे दो तो ये कुल मिला के अठारह आ जाएगा। तो एक जो है या यक्स जो है चार घंटे और वाई जो है अठारह घंटे। तो ये देखिए कौन किसमें है ये ऑप्शन, तो ये ऑप्शन नंबर चार तीसरा हो जाएगा। चार घंटे यक्स जो है चार घंटे सोता है जबकि वाई अठारह घंटे सोता है। तो ये एक, एक जो है दो खाने के इक्वल हैं, तो बारह खाने हैं, बारह दूना चौबीस। तो इस प्रकार इनको दो दो जो रंगे हुए हैं वही उसके आवर्स को बता रहे हैं। तो इसको चार घंटे सोता है जबकि वाई जो है अठारह घंटे सोता है। तो आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न संख्या देखिए सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन देखिए कह रहे हैं ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला होता है, मृत, मृत सागर पूछ रहा है, मृत सागर क्या है। तो ऐसा सागर जो बी नंबर कह रहा है, सेकंड नंबर ऑप्शन, ऐसा सागर जो सभी महासागरों और सागरों से ज़्यादा नमकीन है, तो इसका सेकंड नंबर आपका सही हो जाएगा।
तो मृत सागर जो है ये कहाँ पाया, पाया जाता है? ये इजराइल में, इजराइल, इजराइल में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेवेंटी पागल है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सत्तर। करें कक्षा तीन के विद्यार्थियों को भोजन का पाठ पढ़ाते समय अंजलि भोजन संबंधित आदतों में सांस्कृतिक क्षेत्रीय विविधता पर विशेष ध्यान देना चाहती है। नीचे दिए गए अधिगम अवसरों में किसके द्वारा विद्यार्थियों को वांछित जानकारी दी जा रही है? देखिए सेवेंटी, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड हो जाएगा। यानी कि विभिन्न क्षेत्रों संस्कृतियों के विद्यार्थियों से उनके घरों में खाए जाने वाले भोजन मंगाकर प्रदर्शित करना और सहपाठियों से सूचनाओं का आदान प्रदान करना। तो प्रश्न संख्या सत्तर का दूसरा ऑप्शन हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को पर्यावरणीय चिंताओं के बारे में पढ़ाते समय प्रीति प्रदूषण पर अधिक बल देना चाहती है। वांछित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए नीचे दिए गए क्रियाकलापों में से कौन सर्वाधिक प्रभावी हो सकता है? तो कह रहे हैं कि विद्यार्थियों के विभिन्न प्रकार के प्रदूषणों को चार्ट बनाकर, दूसरा कहना विद्यार्थियों को शैक्षणिक भ्रमण पर ले जाकर किसी प्रदूषक नदी को दिखाना। थर्ड नंबर देखिए कह रहा है कि विद्यार्थियों के विभिन्न प्रकार के प्रदूषणों से संबंधित समूह परियोजनाओं पर कार्य करने के लिए कहना। तो ऑप्शन इसका थ्री हो जाएगा सेवेंटी वन का। अगला देखिए प्रश्न संख्या सेवेंटी टू। नेहा कक्षा पाँच के ईवीएस विषय में नीचे दी गई मूल्यांकन तकनीक का प्रयोग करती है। हस्तसिद्ध हस्तसिद्ध क्रियाकलापों का मूल्यांकन, गृह कार्य मूल्यांकन, परियोजनाओं कार्य मूल्यांकन, मौखिक परीक्षा। तो देखिए सेवेंटी टू का ऑप्शन नंबर इसमें पहला और चौथा सही हो जाएगा। देखिए कूट इसमें दिया हुआ है तो इसमें आपका जो कूट होगा ये दूसरा नंबर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, ईवीएस में किसी अच्छे गृह कार्य में मुख्यतः किस पर केंद्रित होना चाहिए? तो कहने की पुनरावृत्ति और प्रबलीकरण, मास्टरी लर्निंग या विस्तृत अधिगम के लिए चुनौतियाँ और उत्तेजना, और चौथा कह रहे हैं कि समय का सदुपयोग। सेवेंटी थ्री देखिए इसमें आपका तीसरा हो जाएगा विस्तारित अधिगम के लिए चुनौतियाँ और उत्तेजना, तो तिहत्तर का ऑप्शन थ्री हो जाएगा। प्रश्न संख्या देखिए चौहत्तर, कहने की शालिनी ने कक्षा चार के विद्यार्थियों को विज्ञान केंद्र दिखाने के लिए शैक्षणिक भ्रमण की योजना बनाई है। नीचे दिया गया कौन सा सामान्य निर्देश इस भ्रमण के लिए पारंपरिक है? प्रदर्शन के समय पानी शाखाओं के विषय में प्रश्न पूछना, अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना। सेवेंटी फाइव देखिए, कहना कि प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस पाठ्यचर्या में होना चाहिए। तो इसमें आपका देखिए सेकंड नंबर हो जाएगा, अपने आसपास को खोजने के अवसर प्रदान करना। प्रश्न संख्या सेवेंटी सिक्स देखिए, कहने कि प्राथमिक स्तर की ईवीएस पाठ्य पुस्तकों में कविता कविताएँ और कहानियाँ सम्मिलित करने का कारण है। तो इसमें आपके मूल तीसरा हो जाएगा, मूल संकल्पनाओं के अधिगम में वृद्धि करना। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेवेंटी सेवन कहने कि चार चार भावी शिक्षकों से कक्षा पाँच के विद्यार्थियों के लिए मूल विषय यात्रा पर प्रस्तुतिकरण बनाने के लिए कहा गया है। प्रत्येक ने निम्नलिखित नीतियों में से किसी एक पर मुख्य रूप से केंद्रित किया है। तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, विद्यार्थियों से यात्रा में सहयोग उपयोग किए गए विभिन्न साधनों के अनुभवों का वर्णन करने के लिए। तो सतहत्तर का ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या कक्षा सेवेंटी एट देखिए, कक्षा पाँच की ईवीएस की पाठ्य पुस्तक के किसी पाठ्य में सोचिए और चर्चा कीजिए भाग में नीचे दिया गया कथन लिखा है। कहें यदि आपके गांव अथवा शहर में एक सप्ताह तक पेट्रोल अथवा डीजल ना हो तो क्या होगा? तो ऑप्शन पहला एक है छात्रों को तेल के न्याय संगत उपयोग के बारे में संवेदनशील होगी, ये नहीं होगा। करें छात्रों को पेट्रोल और डीजल के स्रोतों के बारे में मूल्य मूल्यांकन, ये भी नहीं होगा। तो करें वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने, तीसरा नंबर सही हो जाएगा। वास्तविक जीवन के चिंताओं को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ावा देना हो जाएगा। तो 78 का ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न संख्या देखिए 79 करें ईवीएस की पढ़ाई में कक्षा में प्रश्नोत्तर तकनीक का सबसे अच्छा उपयोग किसके लिए किया जा सकता है? पहला करें विद्यार्थियों को ध्यान आकर्षित करने के लिए, विद्यार्थियों को सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करने, प्रायोगिक कौशल को बढ़ावा देने के लिए। चौथा कह रहा है कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए। तो इसमें आपका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, शिक्षार्थियों में सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए। आइए अस्सी नंबर देखते हैं। कहें प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की पढ़ाई का एक प्रमुख उद्देश्य है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा थर्ड नंबर, कक्षा की पढ़ाई को शिक्षार्थी के विद्यालय से बाहर के जीवन से संबंधित करने में सहायता करना। तो अस्सी का ऑप्शन तीसरा हो जाएगा। करें कि प्राथमिक स्तर पर वृक्षों के संरक्षण की संकल्पना के बारे में विद्यार्थियों को को संवेदनशील बनाने के लिए नीचे दिए गए कौन सा क्रियाकलाप उपयुक्त नहीं है? तो इसमें उपयुक्त नहीं पूछा है, तो इसमें आपको तीसरा हो जाएगा, बच्चों को लकड़ी के लट्ठों का भंडार दिखाना, ये नहीं होगा उपयुक्त और सारे हो जाएंगे। प्रश्न संख्या देखिए 82 करें ईवीएस की कक्षा में जल का पाठ पढ़ाते समय अंजलि ने अपनी कक्षा में जल के विभिन्न स्रोतों और जल को संरक्षित करने के लिए व्यक्तिगत क्रियाओं पर रोल प्ले आयोजित किया। इस क्रियाकलाप का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो कह रहे हैं कि इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन एट्टी टू का ऑप्शन नंबर थ्री, अधिगम की प्रक्रिया में विद्यार्थियों का सक्रिय भाग लेना सुनिश्चित करना। तो एट्टी टू का ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। आइए देखते हैं एट्टी थ्री करें कि प्राथमिक स्तर में के ईवीएस की पाठचर्या को शुद्ध विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की संकल्पनाओं को सम्मिलित करके विकसित किया गया। ऐसा करने का मुख्य उद्देश्य था। तो इसका ऑप्शन पहला हो जाएगा, शिक्षार्थियों को पर्यावरण को सा, साकल्य साकल्यवादी ढंग से देखने योग्य बनाना। प्रश्न संख्या देखिए एट्टी फोर, ईवीएस कक्षा में सामाजिक असमानताओं पर अधिक बल देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिक प्रभावी अधिगम अनुभव होगा? तो ये ऑप्शन नंबर इसका फोर हो जाएगा, विद्यार्थियों के समूह परियोजनाओं का भार अपने ऊपर लेने के लिए कहना। प्रश्न संख्या देखिए एट्टी फाइव, कर पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते समय किसी छात्र ने कहा, मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है, हम पास के किसी होटल में जाकर लिंग हू फेन खाते हैं। यह छात्र कहाँ का हो सकता है? तो ये छात्र जो है हांगकांग का हो सकता है। तो देखिए आपको खाने पीने संबंधी क्वेश्चन आपको एक क्वेश्चन जरूर आता है इसमें। तो इसमें देखिए आपको हम बता रहे हैं, जैसे गोवा हो गया, तो वहाँ गोवा में जो है, गोवा में नारियल के तेल में पकाई गई समुद्री मछली में लोकप्रिय है। तो नारियल के तेल में जो है मछली को पका कर खाते हैं गोवा में, ये बहुत पसंद है। अगला कह रहे हैं कि एक केरल है, देखिए केरल, ये भी केरल वाला आपको पिछले दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था। तो के नारियल से बनी किसी भी सब्जी के साथ उबाला हुआ टैपिओका केरल में लोकप्रिय है। और देखिए जम्मू कश्मीर में सरसों के तेल में पकाई गई मछली जम्मू कश्मीर में लोकप्रिय है। तो जम्मू कश्मीर में जो सरसों के तेल में मछली पकाकर खाते हैं वहाँ पर। तो इसे कुछ इसमें ये आपके तीनों इम्पोर्टेंस हो जाते हैं, गोवा और केरल और जम्मू कश्मीर के। तो ये खाने पीने के ये बार बार आया हुआ है क्वेश्चन, तो इसको आप देख के जाइएगा। देखिए प्रश्न संख्या एट्टी सिक्स कहना कि ब्रेल लिपि के बारे में नीचे दिए गए कथनों का अध्ययन कीजिए। तो ब्रेल लिपि देखिए, ब्रेल को मोटे कागज पर बिंदु, उभरे बिंदु बनाकर लिखा जाता है, एकदम सही है। दूसरा कह रहा है कि वह लिपि आठ बिंदुओं पर आधारित होती है। देखिए ये आठ बिंदुओं वाली प्रॉब्लम ये गलत है, ये लगभग तिरसठ उड़सठ के एवं बिंदुओं पर आधारित होती है। तो ये एक आपका जो आठ कहें तो दूसरा नंबर आपका गलत हो जाता है। फिर कह रहे हैं अगला कह रहे हैं बिंदुओं की पंक्तियाँ किसी नुकीली औजार के बनाई जाती हैं, तो ये भी आपका सही है। कह रहे इसे उभरे बिंदुओं पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है, ये भी सही है, जैसे जिसे दिखता नहीं तो ये लुइस ब्रेल ने इसे प्रतिपादित किया था, तो इस कारण से आप इनको हाथ से फेर कर उन अक्षरों को पहचाना जाता है। तो देखिए इसमें ए पहला, तीसरा और चौथा कूट किसमें आता है, पहला, तीसरा और चौथा कूट किसमें आ रहा है, पहला, तीसरा और चौथा पहले में ही आ रहा है। 86 का आपका प्रश्न संख्या पहला ही हो जाएगा। देखिए 87 देखिए, करें निम्नलिखित में सही कथन चुनिए। जिन जानवरों के बाहरी कान व बाहरी बाल होते हुए बच्चे देते हैं, पहला सही है। कहते हैं जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते हुए अंडे देते हैं, तो ये ऑप्शन ए और बी सही है। तो जिस ऑप्शन में और ये आपका दोनों गलत है, तो देखिए ए और बी किसमें है, वही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो ये चौथा ऑप्शन में है, तो ए भी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए 88, मधुमक्खी पालन के विषय में सही कथन चुनिए। देखिए कह रहे कि मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय जनवरी से मार्च तक है, तो ये गलत है, जनवरी से मार्च नहीं, ये अक्टूबर, अक्टूबर से दिसंबर, अक्टूबर से दिसंबर के में, तो ये गलत है। लीची के फूल मधुमक्खियों के लुभाते हैं, ये भी सही है। मधुमक्खी पालने और उनके द्वारा उत्पादित शहद का भंडारण करने के लिए बक्सों की जरूरत, ये भी सही है। मधुमक्खियों के लिए मीठा घोल बनाने के लिए चीनी का, तो ये भी सही। तो देखिए इसमें कूट जो है तीसरा, पहला, दूसरा, तीसरा, पहला, दूसरा, तीसरा, देखो तीसरे ऑप्शन में है, तो पहल सॉरी सॉरी दूसरा, तीसरा और चौथा, तो पहला आपका गलत है और दूसरा तीसरा सही है, तो अट्ठासी का ऑप्शन तीन हो जाएगा। आइए अगला देखते हैं।
देखिए, ये कह रहे हैं कि किसी छात्रा ने अपनी अहमदाबाद से नागरकोइल की यात्रा के बारे में अपनी डायरी में नीचे दी गई जानकारी नोट है। तो देखिए, तो अहमदाबाद से नागरकोइल की दूरी किलोमीटर, देखिए इनमें ये 301 और में से छब्बीस सौ उनचास घटाएँगे तो ये इसका अहमदाबाद और नागरकोइल के बीच की दूरी है, तो ये आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए इसमें जो दूरी है 40 घंटे और 45 मिनट, ये भी आपका सही है। तो ये देखिए पहला ऐसे निकालेंगे, ये इनमें से 301, ये 301 ही है, देखिए मिट गया है, 301 में से छब्बीस सौ उनचास जब घटाएँगे तो फिर तीन सौ दो, तेईस सौ अड़तालीस आएगा। तो पहला ऑप्शन आपका निकल आएगा दूरी तो सही है, दूसरा इसमें टाइम निकल आएगा, लेकिन ये आपका ये गलत हो जाएगा दूसरा। तो देखिए ए बी जिस कोड में है वही आपका सही हो जाएगा, तो ए बी ऑप्शन थ्री। आइए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। ये देखिए इसके बारे में क्या है, कह रहे हैं कि नीचे दिए गए कौन से सी जानकारी एक आरक्षित रेल टिकट से प्राप्त की जा सकती है। तो देखिए टिकट बुक कराने की तारीख और समय, यात्रा शुरू करने की तारीख और समय, तो ये सही है। करें डिब्बे का नंबर, बर्थ का नंबर और किराया, ये भी आपका पता कर सकते हैं इससे। यात्रा करने वाले का नाम, देखिए ये गलत है सी वाला। ट्रेन का नंबर और नाम, वह स्टेशन जहाँ से ट्रेन पकड़ पकड़नी है और अंतिम स्टेशन का नाम, तो ये भी आपका सही है। अंतिम स्टेशन पर पहुँचने की तारीख और ये भी सही है। तो भैया जिसमें सी ऑप्शन है वो आपका गलत है और सब आपके सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर इसके थर्ड हो जाएगा, तो नब्बे का थर्ड। तो इस प्रकार क्वेश्चन पूरे तीस समाप्त होते हैं। आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया है। अगर पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को ले like and share and subscribe करिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।